हेलो बच्चों, आज हम जानेंगे यूपी बोर्ड का क्लास सिक्स मंजरी हिंदी बुक से Chapter 13 का सारांश और उसके कुछ क्वेश्चन के आंसर, जिसका शीर्षक है अमर शहीद भगत सिंह के पत्र। बच्चों, प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक मंजरी के अमर शहीद भगत सिंह के पत्र नामक पाठ से लिया गया है। इसके लेखक भगत सिंह हैं। बलिदान से एक दिन पहले भगत सिंह ने अपने कैदी साथियों को जो अंतिम पत्र लिखा, यहाँ उसी का वर्णन है। बच्चों, इस पाठ की शुरुआत यहाँ से होती है। प्रसिद्ध क्रांतिकारी भगत सिंह का जन्म 28 सितंबर सन 1907 ईस्वी यानी 28 सितंबर 97 ईस्वी को पंजाब में लायलपुर गांव में हुआ। इनके पिता का नाम सरदार किशन सिंह था। सरदार भगत सिंह बचपन से ही क्रांतिकारी विचारों वाले थे। बड़े होने पर ये ब्रिटिश साम्राज्य को जड़ से उखाड़ फेंकना चाहते थे। चंद्रशेखर आजाद, राम प्रसाद बिस्मिल, अशफाक उल्ला खां जैसे क्रांतिकारियों की तरह ही भगत सिंह का नाम भी बड़े आदर के साथ लिया जाता है। Bhagat Singh Hindustan Socialist Republican Army के सदस्य थे। साइमन कमीशन का बहिष्कार करने के सिलसिले में पंजाब केसरी लाला लाजपत राय पर पुलिस ने प्राणघातक प्रहार किया था। पुलिस अधीक्षक सैंडर्स को इसके लिए जिम्मेदार मानते हुए भगत सिंह ने गोलियां चलाकर उसकी हत्या कर दी थी। इसी मामले में दूसरा पुलिस ऑफिसर मिस्टर फर्म भी मारा गया था। ब्रिटिश सरकार ने अन्यायपूर्ण ढंग से इन्हें 23 मार्च सन 1931 यानी 23 मार्च सन 1931 को फांसी दे दी। बच्चों, क्रांतिकारी भगत सिंह ने लिखा है कि अगर मुझे फांसी नहीं हुई तो सभी के सामने मेरी कमजोरी प्रकट हो जाएगी और क्रांति का प्रतीक चिन्ह कमजोर हो जाएगा या समाप्त हो जाएगा। अर्थात हर व्यक्ति बलिदान देने की भावना को त्याग कर केवल जीने की इच्छा में लगा रहेगा। भगत सिंह जी कहते हैं कि मेरी कामना है कि मैं दिलेर बनकर हंसते हंसते फांसी पर चढ़ूं, जिससे हिंदुस्तान की माताएं अपने बच्चों को भगत सिंह बनाने की इच्छा करेंगी। अर्थात वे चाहेंगे कि हमारे बच्चे भी भगत सिंह के समान हो, जिससे देश में स्वाधीनता के लिए बलिदान देने वालों की अधिकता हो जाएगी।
फलतः क्रांति को रोक पाना ब्रिटिश साम्राज्य या किसी भी शैतानी शक्ति की क्षमता से बाहर हो जाएगा। वे हमारा कुछ भी नहीं बिगाड़ पाएंगे। बच्चों, इस चैप्टर का पहला प्रश्न है, भगत सिंह का जन्म 28 सितंबर 1907 ईस्वी को हुआ तथा उन्हें फांसी 23 मार्च सन 1931 ईस्वी को दे दी गई। बताइए कि वो कुल कितने समय जीवित रहे। तो इसका आंसर हुआ, भगत सिंह का जन्म 28 सितंबर 1907 को हुआ था और उन्हें फांसी 23 मार्च 1931 को हुई। इस प्रकार वे कुल 23 वर्ष 5 महीने और 25 दिन जीवित रहे। नेक्स्ट प्रश्न है, भगत सिंह ने अपने पत्र में मां के लिए क्या संदेश भेजा? तो इसका आंसर है, भगत सिंह ने अपने पत्र में मां के लिए संदेश भेजा कि घबराने की कोई बात नहीं, घबराने से कुछ मिलता भी नहीं। सेकंड प्रश्न है, भगत सिंह किस शर्त पर जिंदा रह सकते थे? तो इसका आंसर है, भगत सिंह इस शर्त पर जिंदा रहने की इच्छा प्रकट की कि मैं कैदी या पाबंद होकर जीना नहीं चाहता। थर्ड प्रश्न है, भगत सिंह हंसते हंसते फांसी क्यों चढ़ना चाहते थे? तो इसका आंसर है, भगत सिंह चाहते थे कि हिंदुस्तानी माताएं अपने बच्चों को भगत सिंह बनने की आरजू करें, इसलिए वो हंसते हंसते फांसी पर चढ़ना चाहते थे। फोर्थ प्रश्न है, क्रांतिकारी दल में दल संज्ञा पद है। दल की विशेषता बताने वाले शब्द क्रांतिकारी विशेषण है। निम्नांकित शब्दों को पढ़िए और विशेषण पदों को चुनकर लिखिए। तो इसका आंसर है, विशेषण पद है प्राणघातक, दृढ़, अंतिम, शैतानी, हिंदुस्तानी। फोर्थ प्रश्न है, पांचों प्रकार के योजक चिन्ह युक्त एक एक अन्य उदाहरण दीजिए। तो इसका आंसर है क भाई बहन, ख है बड़ी बड़ी सेने सेने, ग है राष्ट्रगोन, घ है लंबा सा, अंग है हल्के से हल्के कोई ना कोई। फाइव प्रश्न है, बेचैन में बे उपसर्ग लगा है, इसी प्रकार प्र उपसर्ग की सहायता से प्रबल शब्द बनाया गया है। बे और प्र उपसर्ग से बने दो दो शब्द लिखिए। तो इसका आंसर है बे मतलब बेशर्म बेकार, प्र मतलब प्रकार प्रसार।
आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें या फिर कोई डाउट हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख कर बताएं। अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आपको मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। Thank you बच्चों, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।